Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Motorcycle चलाते समय corner करते वक्त वो कौन सी ऐसी पांच गलतियां हैं जो कि हमें करने से बचना चाहिए, और खास करके जो नए राइडर है, जो नया नया Bike को चलाना सीख रहे हैं, उन्हें इसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि अक्सर गलत टेक्निक के वजह से corner करते वक्त एक्सीडेंट हो जाता है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। फ्रेंड्स, corner करते समय जो पहली गलती आपको करने से बचना है वो है गियर चेंज, क्योंकि जब आप corner कर रहे होते हो और उसी टाइम अगर आप गियर को चेंज करते हो तो Bike में स्टेबिलिटी और हैंडलिंग का प्रॉब्लम देखने को आता है। साथ ही जो व्हील है, जो चक्का, उसके भी लॉक होने का चांसेस जो है वो बढ़ जाता है। तो बेस्ट और सेफ तरीका तो यही होता है कि जैसे ही corner आ रहा है, टर्न लेने से पहले ही अपने Bike में आप speed के अकॉर्डिंग गियर को रखें, ये बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। लेकिन गियर बहुत ही कम यानी कि एक गियर, और गियर बहुत ही ज़्यादा यानी कि पाँच या छः गियर भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि corner में चलाते समय भी कई बार हमें throttle लेना पड़ता है, हल्का सा एक्सेलेरेटर लेना पड़ता है, इसलिए सही गियर का होना जरूरी होता है। बेस्ट मैं आपको एडवाइस दूंगा, नए राइडर हो तो आप दो या तीन गियर में जो corner है उसे Cornering आप करो, वो बेस्ट होता है, सेफ होता है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर इमरजेंसी नहीं है तो Cornering के समय आप गियर को चेंज नहीं करें। चलिए, अगला जो गलती नहीं करना आपको वो है braking. अब braking में क्या गलती नहीं करना मैं आपको बताता हूं। फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो सेफ तरीका ये होता है कि corner आने से पहले ही आप अपने Bike में हल्का सा ब्रेक लगा के जो Bike का speed है उसे कम कर ले, ताकि जो हमारा जब corner कर रहे हो आप उस वक्त ब्रेक को नहीं लगाना पड़े। लेकिन ये हमेशा पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि हम लोग रेस ट्रैक पर तो चला नहीं रहे, सामने से भी कई बार गाड़ी आती है और, और भी किसी वजह से हमें corner करते समय ब्रेक को तो लगाना पड़ता ही है। अब आपको यहाँ पे करना है स्मूथ braking, यानी कि जेंटल braking, हार्ड braking नहीं करना है। क्या क्या नहीं करना ये समझ लीजिए पहले आप। देखिए, corner कर रहे हैं, अगर आपको ब्रेक लगाना है, Bike को स्लो करना है, तो सबसे पहली बात तो आप जो फ्रंट ब्रेक है, सीधा सीधी फ्रंट ब्रेक को सबसे पहले नहीं दबाए, उससे भी स्टेबिलिटी का जो व्हील का जो वाइब्रेशन वगैरह का चांस बढ़ जाता है, साथ ही साथ जो व्हील के लॉक होने का चांस भी बढ़ जाता है, स्किडिंग वगैरह का, चक्के के फिसलने का चांस बढ़ जाता है ड्यूरिंग Cornering जब आप थोड़ा सा लीन झुक के चला रहे हो और फ्रंट ब्रेक को दबा दोगे। तो सेफ ये होता है कि आप पीछे का ब्रेक जो है सबसे पहले आप उसे दबाएं। अगर जस्ट पीछे के ब्रेक को दबाने से आपका काम चल जा रहा है, Bike स्लो हो जा रहा है, तो फिर आप फ्रंट ब्रेक को छोड़ दें, नहीं दबाएं। लेकिन फिर भी पीछे का ब्रेक दबाने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है, आपको और speed चाहिए, मतलब जल्दी रोकना है Bike को या स्लो करना है, तो फिर आप जो फ्रंट ब्रेक है उसे दबा दे, दोनों को मिला के दबा दे। तो braking में आपको इस बात का ख्याल रखना है।
तीसरा पॉइंट है क्लच। अब देखिए, corner करते समय आपको कोशिश करना चाहिए कि आप क्लच लीवर है उसे पूरी तरह से प्रेस करके नहीं रखें। क्लच लीवर को पूरी तरह से नहीं दबाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से जो इंजन से पावर का कट हो जाता है, इंजन से पावर का ट्रांसफर नहीं होता, पीछे का चक्का फ्रीली मूव करता है और जब आप ब्रेक लगाते हो Cornering के टाइम में तो स्किडिंग का चांस बढ़ जाता है, साथ ही जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो भी बढ़ जाता है और अगर आपको throttle लेना है तो उसमें भी डिले हो जाता है। बेस्ट ये होता है कि corner करते समय आप हाफ क्लच का यूज करें, क्लच लीवर को पूरी तरह से छोड़े भी नहीं, पूरी तरह से दबाई नहीं, बीच में रखे, करीब करीब हाफ क्लच का यूज करोगे और उससे फायदा ये हो जाएगा कि जो Bike है वो भी बंद नहीं होगा, जो पावर है वो भी स्लाइटली ट्रांसफर होते रहेगा पीछे के चक्के तक, स्किडिंग का चांस कम हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप throttle लोगे तो throttle भी आपको मिल जाएगा हाफ क्लच में। तो बेस्ट होता है कि स्लाइटली आप क्लच को हल्का सा प्रेस करके, ये ज्यादा सेफ होता है। फ्रेंड्स, जिस तरह Cornering का सही टेक्निक नहीं पता होने पे गलती हो सकती है और एक्सीडेंट हो सकता है, उसी तरह अगर पैसे कहां और किस तरह इन्वेस्ट करना चाहिए ये नहीं पता हो तो भी कई बार नुकसान हो जाता है। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको COINSWITCH KUBER ऐप के बारे में बताना चाहूंगा। ये ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, आपने बिटकॉइन और Cryptocurrency के बारे में जरूर से सुना होगा। बेसिकली जो Cryptocurrency होता है वो एक डिजिटल एसेट होता है और इसके ऊपर में सेंट्रल बैंक का कोई भी कंट्रोल नहीं होता। साथ ही इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने भी मार्च 2020 में Cryptocurrency के ऊपर में लगे बैन को हटा दिया, तो अब आप आसानी से Cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। क्रिप्टो एसेट्स में बाकी फॉर्म्स ऑफ इन्वेस्टमेंट जैसे कि mutual fund, gold, FD, forex, इन सब के मुकाबले ज्यादा और जल्दी रिटर्न देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के लिए 14 दिसंबर 2020 को एक बिटकॉइन का जो कीमत था वो अप्रॉक्स 15 लाख रुपए था और आज 5 मई 2021 को एक बिटकॉइन का जो कीमत है वो है तैंतालीस लाख बहत्तर हजार दो सौ नवासी रुपए। वैसे मैं आपको बता दूं कि मार्केट में डिमांड के हिसाब से इनका जो प्राइस है वो अप एंड डाउन होते रहता है। अब सबसे अच्छी बात क्या है कि COINSWITCH KUBER ऐप में आप जस्ट मिनिमम 100 रुपए से भी इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट कर सकते हो और बिटकॉइन, इथेरियम, डिजीबाइट और भी बहुत सारे Cryptocurrencies को खरीद सकते हो। ऐप का इंटरफेस बहुत ही यूजर फ्रेंडली है, आप आसानी से यहाँ पे सेलिंग, बाइंग और ट्रेडिंग कर सकते हैं। साथ ही आपका जो भी पैसा होगा वो आप आसानी से इस ऐप के थ्रू अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ भी कर सकते हो। ऐप का लिंक और बाकी के डिटेल्स मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो ट्रेड कर बेफिक्र। अगला जो पॉइंट है वो है एक्सेलरेशन। जी हाँ, अब देखिए जब आप Cornering कर रहे हो, नए राइडर हो, बहुत एक्सपीरियंस नहीं है, तो Cornering के टाइम आपको ज़्यादा अपने Bike को एक्सेलरेट नहीं करना चाहिए। अगर खाली रोड है तब भी करने से बचना चाहिए, वो ज़्यादा डेंजरस हो जाता है। कई बार हो सकता है कि आप अपना लेन छोड़ के दूसरे लेन पे चले जाओगे अगर आप ज़्यादा एक्सेलरेटर लोगे। तो आपको बेस्ट ये है कि आपको पॉजिटिव throttle देना है, स्लाइटली धीरे धीरे आप throttle ले सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल नहीं लेना है, आप throttle ले सकते हो, लेकिन आपको स्लाइटली लेना चाहिए। ज़्यादा एक्सेलरेट corner के टाइम पे आपको करने से बचना चाहिए। और एक और जो सावधानी आपको बरतना, जो पांचवा पॉइंट है वो है ओवरटेकिंग। फ्रेंड्स, बहुत ही डेंजरस होता है कई बार Cornering में, खास करके अगर आप Bike चला रहे हो जो कि छोटा गाड़ी है, सामने ट्रक है या फिर कार वगैरह, अगर आप उससे ओवरटेक करते हो तो वो ज़्यादा डेंजरस हो जाता है। तो प्लीज़ आप corner के समय खास करके ख्याल रखें, ओवरटेकिंग करने से बचे। बहुत ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आपको लग रहा है कि नहीं कोई दिक्कत नहीं है तो ही आप ओवरटेकिंग के लिए जाइए, फिर भी आप राइट से जाए। Corner के समय हमेशा आप राइट से ही ओवरटेकिंग करने की कोशिश करें, लेफ्ट से नहीं करें, वो और ज़्यादा डेंजरस हो जाता है। तो जस्ट ये जो पांच बातें अगर आप इनका ख्याल रखोगे तो Cornering का जो टेक्निक है वो आपका सेफ रहने वाला है, आप अच्छी तरह से सेफली Cornering कर सकते हो अपने Motorcycle में। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.